Hello everyone, this is Pranay Kumar Singh from IAS PCS Centre. Friends, आज हम लोग Daily current affairs के अंतर्गत 21 दिसंबर 2023 ईस्वी के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। तो आइए आज का सेशन हम लोग प्रारंभ करते हैं। आज का पहला करंट अफेयर्स है कक्षाओं में निर्वाचन शिक्षा कार्यक्रम। आप लोग ध्यान दीजिएगा, यह जो कक्षाओं में निर्वाचन शिक्षा कार्यक्रम है वह भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय तथा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अर्थात भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा हस्ताक्षरित एक समझौता ज्ञापन है। इस कार्यक्रम का जो मुख्य उद्देश्य है वह छठी कक्षा से लेकर बारहवीं कक्षा तक के बच्चों में चुनावी कार्यों से संबंधित रुझान उत्पन्न करना तथा चुनावी व्यवस्था का संपूर्ण अध्ययन करना। तो पहला सेक्शन हो गया कक्षाओं में निर्वाचन शिक्षा कार्यक्रम। दूसरा है प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान। तो आप लोग को इसमें सिर्फ यही याद करना है कि प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को 13 अक्टूबर 2021 ईस्वी को प्रारंभ किया गया था। तो इसके अंतर्गत एकमात्र प्रश्न बनने की संभावना यह है कि प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को कब प्रारंभ किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा 13 अक्टूबर 2021 ईस्वी को। और इसका यदि उद्देश्य की बात करें कि आखिर क्यों गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को प्रारंभ किया गया था, तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वह आधारभूत संरचनाओं का विकास, अर्थात भारत में आधारभूत संरचनाओं का विकास करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को 13 अक्टूबर 2021 ईस्वी को प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट है राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष। देखिए, यह जो राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष है इसका प्रावधान केंद्रीय बजट 2017-18 ईस्वी में किया गया था। अर्थात जो 2017-18 ईस्वी की केंद्रीय बजट था उसमें राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष का प्रावधान किया गया था। और जो राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष है इसे वर्ष 2017-18 ईस्वी से आगामी पाँच वर्षों के लिए अर्थात वर्ष 2021-22 ईस्वी तक के लिए लागू किया गया था। और इसके अंतर्गत जो कोष का संरक्षित राशि था वह था एक लाख करोड़ रुपए। लेकिन हाल ही में केंद्रीय मंत्री द्वारा लोकसभा में दिए गए एक बयान के अनुसार वर्ष 2017-18 से वर्ष 2021-22 ईस्वी अर्थात पिछले पाँच वर्षों में एक दशमलव जीरो आठ लाख करोड़ रुपए की राशि राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष के अंतर्गत खर्च किया गया। तो आप लोग दोनों याद रखिएगा, पहला कि राष्ट्रीय रेल संरक्षण कोष को कब प्रारंभ किया गया, तो वर्ष 2017-18 ईस्वी, और दूसरा कि इसे आगामी पाँच वर्षों के लिए अर्थात वर्ष 2017-18 से वर्ष 2021-22 ईस्वी तक के लिए लागू की गई थी। और इसके अंतर्गत जो राशि का प्रावधान किया गया था वह एक लाख करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई थी। लेकिन वर्ष 2017-18 से 2021-22 ईस्वी तक टोटल एक दशमलव आठ लाख करोड़ रुपया खर्च किया गया। नेक्स्ट और महत्वपूर्ण पॉइंट है, भारतीय रेलवे का वर्ष 2030 ईस्वी तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा। तो आप लोग इसे याद रखिएगा कि भारतीय रेलवे है वह वर्ष 2030 ईस्वी तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन बनने का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा। नेक्स्ट और बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट्स है वह है अंतरिक्ष क्षेत्र अर्थात इंडियन स्पेस से रिलेटेड। देखिए यह जो फैक्ट्स है वह आपको मुख्य परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण सहायक साबित होगा। इसके अंतर्गत वर्ष 2014 से वर्ष 2023 ईस्वी की अवधि के दौरान भारत द्वारा जितने भी उपग्रह प्रक्षेपित किए गए उसमें यदि विदेशी उपग्रह की बात करें तो टोटल 396 अर्थात लगभग 400 तीन सौ छियानवे विदेशी उपग्रह थे और जो घरेलू उपग्रह की संख्या थी वह मात्र और मात्र 70 थी। अर्थात वर्ष 2014 से वर्ष 2023 ईस्वी की अवधि में तीन सौ छियानवे विदेशी उपग्रह और 70 घरेलू उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया। इसके अलावा वर्ष 2014 से वर्ष 2023 ईस्वी की अवधि के दौरान उपग्रह प्रक्षेपण से भारत को 15.75 करोड़ डॉलर और 26 करोड़ यूरो का राजस्व प्राप्त हुआ। तो आप लोग इस फैक्ट्स को मेंस मुख्य परीक्षा में यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो नेक्स्ट पॉइंट है कि अंतरिक्ष विभाग को आवंटित वार्षिक बजट वित्त वर्ष 2013-14 ईस्वी में जो अंतरिक्ष विभाग को छह हज़ार सात सौ बानवे करोड़ रुपया आवंटित किया गया था वह बढ़कर 2023-24 ईस्वी में बारह हज़ार पाँच सौ चौवालीस करोड़ रुपया हो गया। अर्थात कह सकते हैं कि लगभग लगभग डबल। तो आप लोग इसमें तीन फैक्ट्स याद रखेंगे। पहला कि वर्ष 2014 से वर्ष 2023 ईस्वी की अवधि के दौरान विदेशी उपग्रहों के प्रक्षेपण से भारत को 15.7 करोड़ डॉलर और 26 करोड़ यूरो का राजस्व प्राप्त हुआ। दूसरा कि अंतरिक्ष विभाग को वर्ष 2023-24 ईस्वी में 12,544 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है। नेक्स्ट और महत्वपूर्ण फैक्ट्स है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो देखिए सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के बारे में सबसे पहले हम लोग यह समझेंगे कि आखिर यह न्यूज में क्यों रहा है। तो आप सभी समाचार पत्रों में पढ़े होंगे कि हाल ही में कई राज्य सरकारों ने सीबीआई को अपनी जो आम सहमति दी थी वह वापस ले ली है। यदि कुछ प्रमुख राज्य की बात करें तो पंजाब, इसके अलावा केरल, राजस्थान, छत्तीसगढ़, बंगाल, ये सब ऐसे कुछ प्रमुख राज्य हैं जिन्होंने कि सीबीआई को आम सहमति दी थी, उन्हें वापस ले लिया है। तो अब हम लोग सीबीआई से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स को देखेंगे। तो पहला महत्वपूर्ण फैक्ट्स है कि सीबीआई की जो स्थापना की गई थी वह वर्ष उन्नीस ईस्वी में दिल्ली विशेष पुलिस प्रतिष्ठान अधिनियम के अंतर्गत किया गया था और सीबीआई की स्थापना संथानम समिति अर्थात के संथानम समिति के सुझाव पर वर्ष उन्नीस ईस्वी में की गई थी। दूसरा कि यह भारत सरकार के कार्मिक विभाग, कार्मिक पेंशन और लोक शिकायत मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। इसके साथ साथ दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 की धारा 6 के अनुसार सीबीआई को यदि किसी भी राज्य के अधिकार क्षेत्र के मामले की जांच करना है तो यही धारा 6 के अंतर्गत राज्य की सरकार से सहमति लेनी आवश्यक होती थी। और कई सारे जो राज्य हैं, जैसे कि अभी मैंने बताया पंजाब, केरल, राजस्थान, बंगाल, इन सब राज्यों ने धारा 6 के अंतर्गत जो सीबीआई को सहमति दी थी वो वापस ले लिए हैं। तो इसी कारण हाल ही में सीबीआई अर्थात केंद्रीय जो एजेंसियां हैं, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, वह काफ़ी न्यूज में रहा है। नेक्स्ट फैक्ट्स है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 ईस्वी। देखिए, यह जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है इसे 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को प्रारंभ किया गया। तो आप लोग याद रखिएगा, सपोज यदि प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार को कब प्रारंभ किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को। और हाल ही में 12 मार्च 2024 ईस्वी को, आप लोग ध्यान दीजिएगा, 12 मार्च 2024 ईस्वी को साहित्य अकादमी की स्थापना का 70 वर्ष मनाने जा रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार वर्ष 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को प्रारंभ किया गया था। और इसके साथ साथ जो साहित्य अकादमी जब पुरस्कार प्रदान किया जाता है तो इसके अंतर्गत एक पट्टिका भी प्रदान किया जाता है। तो इस पट्टिका का डिजाइन भारतीय फिल्म निर्माता सत्यजीत रे द्वारा तैयार किया गया था। तो आप लोग इसे याद रखेंगे कि साहित्य अकादमी द्वारा सम्मानित की जाने वाली पट्टिका का डिजाइन किस भारतीय द्वारा तैयार किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सत्यजीत रे। इसके अलावा माखन लाल चतुर्वेदी पहले हिंदी लेखक हैं जिन्होंने 1955 ईस्वी में अपने काव्य हिम तरंगिणी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त किए थे। अर्थात अभी तक तीन प्रश्न मैंने बताया। पहला कि साहित्य अकादमी पुरस्कार को कब प्रारंभ किया गया, तो 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रारंभ किया गया। दूसरा कि इसकी पट्टिका का डिजाइन सत्यजीत रे द्वारा तैयार किया गया था। और तीसरा कि माखनलाल चतुर्वेदी ऐसे पहले भारतीय हैं जिन्हें कि साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और माखनलाल चतुर्वेदी को उनकी काव्य हिम तरंगिणी के लिए सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है कि यह जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है वह 24 भाषाओं के अंतर्गत साहित्य अकादमी पुरस्कार को प्रदान किया जाता है। तो इसमें से कुछ महत्वपूर्ण है, जैसे वर्ष 2023 ईस्वी में हिंदी के लिए डॉक्टर संजीव को प्रदान किया गया है। उनकी कविता है, सॉरी, उनकी उपन्यास है मुझे पहचानो, अर्थात मुझे पहचानो उपन्यास के लिए डॉक्टर संजीव को हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है इंग्लिश लैंग्वेज, अर्थात अंग्रेजी भाषा के लिए डॉक्टर नीलम शरण गौर को रेक्वियम इन रागा जानकी के लिए प्रदान किया गया है। अर्थात रेक्वियम इन रागा जानकी उपन्यास के लिए डॉक्टर नीलम शरण गौर को अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। और नेक्स्ट है मैथिली भाषा, जो कि बिहार से संबंधित है। तो मैथिली भाषा के लिए डॉक्टर बासुकी नाथ झा को प्रदान किया गया है। उनकी जो निबंध संग्रह है वह है बोध संकेतन, अर्थात बोध संकेतन निबंध संग्रह के लिए डॉक्टर बासुकी नाथ झा को मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार वर्ष 2023 प्रदान किया गया है। नेक्स्ट फैक्ट्स की हम लोग बात करते हैं तो वह है भारतीय रसायनिक परिषद। देखिए, भारतीय रासायनिक परिषद अभी हाल ही में न्यूज में रहा है। इसका दो महत्वपूर्ण कारण है। पहला कि प्रोफेसर रंजीत वर्मा जो कि बिहार के रहने वाले हैं और यह प्रथम बिहारी हैं जो कि भारतीय रासायनिक परिषद के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। तो आप लोग याद रखेंगे, भारतीय रासायनिक परिषद के अध्यक्ष बनने वाले प्रथम बिहारी हैं प्रोफेसर रंजीत वर्मा। और दूसरा फैक्ट्स है कि हाल ही में इसका बयालीसवां भारतीय रासायनिक परिषद का आयोजन कोटा विश्वविद्यालय में किया जा रहा है। नेक्स्ट फैक्ट्स है ई मापी पोर्टल। देखिए, यह जो ई मापी पोर्टल है वह बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग से संबंधित है। तो आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा, बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने ई मापी पोर्टल को लॉन्च किया है। ई मापी पोर्टल को लॉन्च करने का जो मुख्य उद्देश्य है वह भूमि की पैमाइश अर्थात मापी के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है। और इसके अंतर्गत सपोज यदि किसी व्यक्ति ए ने ई मापी पोर्टल पर अपने भूमि की नाप माप के लिए अप्लाई करता है तो इसकी माप 30 कार्य दिवस के अंतर्गत मापी अनिवार्य रूप से पूरी कर दी जाएगी। अर्थात 30 दिन के अंदर, एक महीने के अंदर उस व्यक्ति की भूमि को माप अनिवार्य रूप से कर दी जाएगी। और इसके अंतर्गत दो प्रकार के शुल्क रखे गए हैं। पहला, यदि सपोज कोई व्यक्ति ग्रामीण क्षेत्र से ई मापी पोर्टल पर अपने भूमि के माप के लिए अप्लाई करता है तो उसे पाँच सौ रुपया देना होगा, तथा यदि कोई शहरी क्षेत्र में निवास करता है और अपनी भूमि की माप के लिए ई मापी पोर्टल पर आवेदन करता है तो उसे एक हज़ार रुपया शुल्क के रूप में भुगतान करना होगा। नेक्स्ट है विश्व का पहला सौर तापीय प्लांट। यदि विश्व के पहला सौर तापीय प्लांट की बात करें तो चिली के अटाकामा मरुस्थल में विश्व का पहला सौर तापीय प्लांट स्थापित किया गया है। और दूसरी बात कि चिली वर्ष 2040 ईस्वी तक जीवाश्म ईंधन से पूरी तरह मुक्त होने का लक्ष्य निर्धारित किया है। तो आप लोग इसे ध्यान दीजिएगा, विश्व का पहला सौर तापीय प्लांट किस देश में स्थापित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा चिली के अटाकामा मरुस्थल में। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, वह हमारा इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है। तो फैक्ट्स है, लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार 2023 ईस्वी किसे प्रदान किया गया? तो देखिए, यह जो लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार है यह आइसलैंड के हिसाबिक संग्रहालय द्वारा प्रदान किया जाता है। और आइसलैंड के हिसाबिक संग्रहालय ने वर्ष 2015 ईस्वी में लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार को प्रारंभ किया था और वर्ष 2023 ईस्वी में लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार इसरो को प्रदान किया गया है। अब यहाँ एक प्रश्न उठता है कि आखिर इसरो को ही क्यों प्रदान किया गया? तो चंद्रयान तीन के माध्यम से चंद्रमा पर खोज को आगे बढ़ाने एवं खगोलीय रहस्य को जानने में इसरो द्वारा महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करने के लिए आइसलैंड के हिसाबिक संग्रहालय द्वारा लीफ एरिक्सन पुरस्कार 2023 को प्रदान किया है।
चलिए नेक्स्ट फैक्ट्स है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नामा को उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग के रूप में वर्गीकृत किया है। तो यहाँ एक टर्म यूज हुआ है उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग। तो आखिर उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग क्या होता है? तो देखिए यह जो उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग है इसके अंतर्गत डब्ल्यू एच ओ द्वारा 20 ऐसे रोगों को उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग के अंतर्गत शामिल किया गया है जो कि मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में होते हैं, अर्थात उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में होने वाले ऐसे रोग को डब्ल्यू एच ओ अर्थात वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग के अंतर्गत शामिल किया है। इसके अंतर्गत जो शामिल अन्य रोग हैं वह है डेंगू, चिकनगुनिया, रेबीज एवं कुष्ठ रोग को उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग के अंतर्गत डब्ल्यू एच ओ के द्वारा शामिल किया गया है। तो हाल ही में नामा रोग को डब्ल्यू एच ओ ने उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग के अंतर्गत शामिल किया है। नेक्स्ट है, भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने औद्योगिक गलियारा विकास के लिए 250 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो आप लोग इसे जरूर याद रखिएगा कि हाल ही में भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने औद्योगिक गलियारा विकास के लिए 250 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, वह है ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन। आखिर ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन किस देश द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने हाल ही में ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन को प्रारंभ किया है और इस ऑपरेशन को प्रारंभ करने का मुख्य उद्देश्य समुद्री सुरक्षा, विशेषकर लाल सागर, बाब अल मंदेब जल संधि एवं अदन की खाड़ी में जितने भी जो समुद्री यातायात एवं समुद्री व्यापार होते हैं उनकी सुरक्षा के लिए अमेरिका द्वारा ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन को प्रारंभ किया गया है। इस ऑपरेशन के अंतर्गत United Kingdom, Bahrain, Canada, France, Seychelles, Spain और अमेरिका शामिल हैं। तो आप लोग इसे याद रखिएगा, ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन समुद्री सुरक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा प्रारंभ किया गया है। नेक्स्ट फैक्ट्स है कोरोना का J N dot one variant. हाल ही में यह बहुत ही चर्चा में रहा है। दो तीन दिन का आप समाचार पत्र को यदि पन्ने को पलटेंगे तो J N dot one variant आपको देखने को मिल जाएगा। तो देखिए यह जो J N dot one variant है वह कोरोना का एक वेरिएंट है जो कि कोरोना का B A dot two point eight six का एक सब वेरिएंट है। तो आपको इसे याद रखना है कि J N dot one variant corona के sub lineage B A dot two point eight six का एक सब वेरिएंट है। और दूसरी महत्वपूर्ण फैक्ट्स है कि B A dot two point eight six को पिरोला के रूप में भी जानते हैं। और डब्ल्यू एच ओ ने J N dot one corona variant को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के रूप में वर्गीकृत किया है। तो आप लोग इसे जरूर याद रखिएगा कि हाल ही में कोरोना के किस वेरिएंट को डब्ल्यू एच ओ ने वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के रूप में शामिल किया है या वर्गीकृत किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा J N dot one variant. Next है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 ईस्वी।
तो सबसे पहले हम लोग यह समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो खेल पुरस्कार है यह कब प्रारंभ किया गया था। तो देखिए, यह जो खेल पुरस्कार है इसे सर्वप्रथम 1961 ईस्वी में प्रदान किया गया था। तो आप लोग कह सकते हैं कि खेल पुरस्कारों को 1961 ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। लेकिन जो खेल रत्न पुरस्कार है इसे उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। खेल रत्न पुरस्कारों को पूर्व में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के रूप में जानते थे, लेकिन हाल ही में इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। तो यदि सपोज प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि खेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। लेकिन यदि प्रश्न पूछे जाते हैं कि खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे ईस्वी में। अब हम लोग देख लेते हैं कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 ईस्वी में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कितने खिलाड़ियों को प्रदान किया गया। तो दो खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, जिनमें पहला है चिराग चंद्रशेखरन शेट्टी, बैडमिंटन खेल से संबंधित है, और दूसरा है रंकी रेड्डी सात्विक साईराज, ये भी बैडमिंटन खेल से संबंधित है। अर्थात दो बैडमिंटन खिलाड़ियों चिराग चंद्रशेखरन शेट्टी और दूसरा रंकी रेड्डी सात्विक साईराज को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 ईस्वी से सम्मानित किया गया है। अब इसके अंतर्गत जो नेक्स्ट फैक्ट्स है वह है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2023 ईस्वी। इसे खेल रत्न पुरस्कार के, खेल पुरस्कार के अंतर्गत ही इस पुरस्कारों को भी प्रदान किया जाता है। तो समग्र रूप से शीर्ष प्रदर्शन के लिए विजेता विश्वविद्यालय की बात करें तो वह है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय, जो कि पंजाब के अमृतसर में स्थित है, और दूसरा प्रथम उप विजेता विश्वविद्यालय के रूप में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी है, और द्वितीय उप विजेता विश्वविद्यालय के रूप में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र, जो कि हरियाणा में अवस्थित है। तो इस पुरस्कार के अंतर्गत आप लोग सिर्फ याद रखिएगा, समग्र रूप से शीर्ष प्रदर्शन के लिए किस विश्वविद्यालय को पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो गुरु नानक देव विश्वविद्यालय पंजाब के अमृतसर में अवस्थित है। नेक्स्ट है हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी। देखिए, यह जो हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी है यह एक द्विवार्षिक आयोजन है, अर्थात नौसेनाओं का द्विवार्षिक आयोजन है, जो कि जिसकी कल्पना भारतीय नौसेना द्वारा वर्ष 2008 ईस्वी में की गई थी। अर्थात वर्ष 2008 ईस्वी से प्रत्येक दो वर्ष पर हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी का आयोजन किया जाता रहा है। और वर्तमान समय में अर्थात वर्ष 2023 ईस्वी में 19 से 22 दिसंबर 2023 ईस्वी तक थाईलैंड की बैंकॉक में रॉयल थाई नेवी द्वारा हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी का आयोजन किया जा रहा है। इसके पूर्व अर्थात वर्ष 2021 ईस्वी में फ्रांस द्वारा इसका आयोजन किया गया था। वर्ष 2021 ईस्वी में हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी का आयोजन फ्रांस द्वारा किया गया था और वर्ष 2023 ईस्वी में हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी का आयोजन थाईलैंड द्वारा किया जा रहा है। तो आप लोग इसे याद रखिएगा, हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी का आयोजन वर्ष 2008 ईस्वी से प्रारंभ किया गया था और यह एक द्विवार्षिक आयोजन है, अर्थात प्रत्येक दो वर्ष पर इसका आयोजन किया जाता है। अब हम लोग यदि इसके सदस्य देश की बात करें तो देखिए, वर्तमान समय में इंडियन ओशियन नेवल सिंपोसिज्म सिंपोसिज्म अर्थात हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी में वर्तमान समय में टोटल 24 सदस्य देश हैं जो कि हिंद महासागर क्षेत्र की सीमा पर मौजूद हैं तथा इसके अंतर्गत आठ पर्यवेक्षक सदस्य देश भी शामिल हैं। इसके सदस्यों को अर्थात आई ओ एन एस हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी इंडियन ओशियन नेवल सिंपोसिज्म के सदस्यों को भौगोलिक आधार पर चार उप क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, जिसमें कि पहला है दक्षिण एशियाई समुद्री तटीय देश, दूसरा पश्चिम एशियाई समुद्री तटीय देश, तीसरा पूर्वी अफ्रीकी समुद्र तटीय देश और चौथा है दक्षिण पूर्वी एशियाई और ऑस्ट्रेलियाई समुद्री तटीय देश। तो आप लोग इसे याद रखिएगा। तो इस प्रकार फ्रेंड्स आज का जो हमारा सेशन था वह समाप्त हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद।